ओके, सो देखिए, सबसे पहले good evening all of you. मैं Praveen Patwari और मैं आज आपको इस टॉपिक पे गाइड करूंगा कि कैसे आप अपने फेलियर से ओवरकम कर सकते हैं एंड नेक्स्ट attempt के लिए आपको रजिस्टर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो विदाउट गिविंग अ थॉट कि आपका कितना परसेंट सिलेबस हुआ है, मेरा जो मन का मानना है वो है कि हम लोग सबको एग्जाम के लिए रजिस्टर करना चाहिए। मैं आपको इसका रीजन बताता हूँ। आपको पता है रिक्रूटर्स क्या ढूंढते हैं कैंडिडेट में? रिक्रूटर्स ढूंढते हैं कि वो जो कैंडिडेट है वो कंसिस्टेंट है कि नहीं है, वो अपने एग्जाम गिविंग पैटर्न में कंसिस्टेंट है कि नहीं है। मतलब कि वो जो कैंडिडेट है क्या वो डिसिप्लिन्ड है अपने एग्जाम्स को लेके, अपने लाइफ को लेके, क्या वो सीरियस है। तो उसके लिए अगर आप अभी से देखेंगे तो दो महीना का पीरियड बाकी है। ये दो महीना में हमारा ऑलमोस्ट हर पेपर के लिए, ऑलमोस्ट क्या सारे पेपर के लिए हमारे LIVE CLASSES चल रहे हैं। उसके अलावा अगर आप देखेंगे LIVE CLASSES के अलावा हम लोग अभी मॉक टेस्ट कंडक्ट करेंगे जो ऑफिशियल मॉक्स होंगे। The mock test number will be two, दो पेपर ए का, दो पेपर बी का, जिसमें एक सिंगल पेपर है उसका। एंड हमने एमसीक्यूज भी डिजाइन किए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो मेरा थॉट आता है कि यस, हम लोग सबको एग्जाम के लिए रजिस्टर करना चाहिए। अगर बड़ा पेपर है तो अगर आप आज से भी चालू कर रहे हैं, मतलब अगर आज आप अपने आप को जीरो पे मानते हैं, देखो मैं एक एवरेज स्टूडेंट था, मेरे को ना टाइम टू टाइम वैलिडेशन चाहिए था, जिसमें मेरे एल्डर ब्रदर सिस्टर्स ने, मेरे पेरेंट्स ने, मेरे फ्रेंड्स ने, मेरे म-, मतलब मेरे जो क्लोज वंस है उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया है कि भाई हाँ Praveen देख, तू कर, तू कर सकता है, तेरे अंदर वो इंटेलेक्ट है। तो जो रिपीटर्स हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपका पहले कोई एग्जाम क्लियर नहीं हुआ या फिर आपने आईएफओ से कोई भी एग्जाम दिया है, so definitely you should give the exam. इसका रीजन क्या है? क्योंकि आपको process पता है, राइट? आपको process पता है, सिर्फ आपको वो process को रिपीट करना है, क्योंकि अब आपको पता है कि आपकी कहाँ कहाँ पर गलतियां हुई हैं पास्ट में, आप बहुत सारे एग्जाम्स पास भी होंगे, फेल भी होंगे, तो रिपीटर्स को तो पक्का से एग्जाम देना चाहिए। मतलब कि जो पास भी हुआ है और जो फेल भी हुआ है, मतलब जो आईएफओ से पहले एग्जाम में बैठा है। जो फ्रेशर्स है जिनको डर लग रहा है, प्लीज आप एग्जाम दीजिए, हमारा प्रिपरेशन बहुत सॉलिड है। एंड मैं आपसे एक चीज हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप लोग सब LIVE CLASS में आइए। आपने हमको जो इतना रुपया दिया है, मतलब आपने हमको बहुत रुपया दिया, मतलब कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं दिया है। हमारा जो फीस है वो साढ़े तेरह हजार, पच्चीस हजार, बाईस हजार पांच सौ, थर्टी वन थाउजेंड एट हंड्रेड इस रेंज में है। तो आपने हमको बहुत सारा फीस दिया है, तो आप प्लीज उसको पूरा यूटिलाइज करिए। One to one mentoring book कीजिए, जहां पर प्रॉब्लम हो रही है आप टिकट रेस करिए। तो बेसिकली you should get कि भाई मेरे को Praveen सर और शिवांगी मैम को, अंकित सर को, उनके पूरे टीम को ऑक्यूपाई रखना चाहिए। मतलब आपके जो भी क्वेरीज है आप एकदम आराम से पूछिए, आप हमारे LIVE CLASS का बेनिफिट लीजिए। अब कोई बच्चा ये नहीं बोल सकता है CM1 CS1 में कि सर आ, मेरा तो कॉलेज के संग क्लैश होता है, बिकॉज हम लोग दो टाइम पे क्लास ले रहे हैं। हमने अपना पूरा सेटअप चेंज किया, हम डायनामिक बने, हम आधा टाइम सेंटर पे लेते हैं, फिर हम फटाफट घर आते हैं, तो वो सब हमने किया। उसके अलावा मैं देखूंगा time management is an issue. सुबह उठ के पढ़ो एंड दिन में एक रूटीन बना लो कि मेरे को दो घंटा करके पढ़ना है, तो वो बहुत जरूरी है। एंड ट्रस्ट मी, मैंने ऐसे ऐसे सिचुएशन से एग्जाम क्लियर किया है कि अब जैसे मैंने सीपी वन है, मेरे को काफी टाइम लग गया, मतलब मैं दो हज़ार बीस से ट्राई कर रहा था सीपी वन के लिए। Like success comes to them those who are basically always busy looking for it. मतलब मैंने देखो मेरा अपने पर्सनल लाइफ से हमेशा यही बोलूंगा कि मैंने बहुत टर्म स्किप किया है, माने मैंने ये टर्म भी एग्जाम नहीं दिया, ये मेरी गलती थी। तो बेसिकली ये सब मिस्टेक्स आप लोग रिपीट मत कीजिए, ठीक है ना। सो बेसिकली मेरा सबसे बड़ा लाइफ का रिग्रेट ये था कि जब मेरे को लगा कि मेरे से कोई बड़ा पेपर नहीं हो पाएगा, मैं वो टर्म ही नहीं दिया। बट ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर आपको कोई छोटा पेपर बाकी है, आपको अगर बहुत ज्यादा डर लग रहा है तो बड़ा पेपर मत दीजिए, आप छोटा पेपर दे दीजिए, ठीक है ना। एंड अपने भी देखिए आपको ट्रस्ट रखना पड़ेगा, आपको वो process को ट्रस्ट करना पड़ेगा कि हाँ भाई आज मैं जीरो पे खड़ा हूँ, आज से मेरे पास में सिक्सटी डेज का टाइम फ्रेम है, तो सिक्सटी डेज में अगर मैं चाहूँ तो मैं हर दिन बेसिकली वन परसेंट इंप्रूव करूंगा। एग्जाम में पास होने के लिए लगभग अभी सिक्सटी का भी पास नहीं है, बहुत बार वो लोग सिक्सटी फाइव, सिक्सटी सिक्स भी मांगते हैं। तो बेसिकली हर दिन मैं अपने आप को one percent on an average improve करूंगा, तो यस मैं एग्जाम तक बेसिकली सेवेंटी स्कोर करने लायक हो जाऊंगा। आपको ये करना है, जो लोग का पेपर है पेपर बी है, दोनों को साथ में चलाना है, ठीक है ना। सारे Classes अटेंड करो। जो लोग का अभी खाली कॉलेज है, जो लोग का पूरा दिन फ्री है, आप एग्जाम को लेके स्ट्रेस मत लीजिए। आपका जो पैशन है आप उसको थोड़ा बहुत फॉलो करिए। जैसे आप हमेशा ऐसे मत सोचिए कि यार ये हो जाएगा तो मैं ये करूंगा, ये हो जाएगा तो मैं ये करूंगा। I am twenty seven years old, this September fourteen I am turning twenty eight. मेरे लाइफ का सबसे बड़ा एक और जो रिग्रेट है वो ये है कि मैंने अपने लाइफ को पूरा मार दिया था एक टाइम पे। मतलब ऐसा था कि यार मेरे बच्चों का एग्जाम हो जाएगा ना तब मैं ये करूंगा, मेरा एग्जाम हो जाएगा। वैसे मत करिए, दिन में आप पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा, जिसको बॉक्सिंग पसंद है, जिसको क्रिकेट खेलना पसंद है, जिसको फुटबॉल खेलना पसंद है, I know cricket आधे घंटे में नहीं हो सकता है, आप वीक में दो दिन खेलो, बट आप वो, वो मिस आउट मत करो। That will be your driving force कि हाँ भाई मैं तीन दिन पढ़ा हूँ बोल के आज मैं आ रहा हूँ फील्ड पे। तो वो उससे क्या होता है ना, माइंड भी थोड़ा क्लियर होता है, हम लोग को बेटर फील होता है, मतलब we feel energetic. Sir मेरे को तो खेलने के बाद थकान हो जाता है, I can totally understand. Means आपके माइंड एकदम पूरा वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और आपको अच्छा लगेगा। जिसको गिटार पसंद है, जिसको डांसिंग पसंद है, थोड़ा देरी दस पंद्रह मिनट बीस मिनट आप वो कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा देखो थोड़ा सा आपको क्या है ना, मैनिफेस्टेशन स्पिरिचुअलिटी में बिलीव करना पड़ेगा। आज जैसे मान लो बहुत बार आपको ऐसा लगता है कि यार आप कर रहे हो, बट वो आप नहीं कर रहे हो, भगवान है हर चीज के पीछे। जो एकदम बच्चे जो ऐसे हैं कि भाई वो कभी आज तक मंदिर गए ही नहीं है, मतलब मैं पर्सनली बोलूंगा बीच में मेरे अंदर भी बहुत अहंकार आ गया था, ठीक है ना, तो वो नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। You should bow down, you should respect. देखो प्रॉब्लम क्या आता है ना, आपका जब दो पेपर क्लियर हो जाता है ना, why the number of failures in C S two and C M two are more and higher papers are more than compare to the lower level exams, because जब एक बच्चा अपना करियर चालू करता है ना, वो पूरा हंड्रेड परसेंट हमको भगवान मान के सरेंडर कर देता है कि यार सर जो बोलेंगे, मैम जो बोलेंगे, या फिर अंकित सर जो बोलेंगे मैं वही करूंगा। बट थोड़े टाइम बाद क्या होता है, जब बच्चा का एक दो पेपर क्लियर होने लग जाता है, वो अपने आप को भगवान के बराबर समझने लग जाता है। उसको ये लगता है कि यार मैंने ये कर लिया तो मैं दोबारा से कर लूंगा, बट वो नहीं है, पता है, वो अहं, अहंकार नहीं आना चाहिए। आपको पेपर का डिफिकल्टी लेवल को रेस्पेक्ट करना चाहिए।
आप जिस भी भगवान में मानते हो, थोड़ा सा SPRITUALITY होना चाहिए, तो उससे आपका बेसिकली माइंड में कॉन्शियसनेस डेवलप होता है, ठीक है ना। आप, आप बेसिकली HEALTHY PRACTICES करो, मतलब अभी जैसे मान लो बहुत ज्यादा माइंडलेस स्क्रोलिंग मत करिए फोन पे, ठीक है ना। मतलब जहां आपको लगता है कि भाई आप अपने आपका जो आप जैसे बहुत बार क्या होता है आपके अंदर बहुत कुछ भर जाता है, तो बेसिकली आप अपने पेरेंट्स से, अपनी मदर से, जैसे मैं अपनी मदर से बहुत क्लोज हूँ तो मैं उनसे पांच मिनट दस मिनट दिन में बात कर लेता हूँ। देखो पूरा दिन तो टाइम नहीं मिल पाता है, बट मैं उनसे पांच दस मिनट बात कर लेता हूँ। तो ये सब बेसिक बेसिक चीजें अगर आप ये सब प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको बेसिकली अच्छा भी लगेगा एंड प्लस आपको बहुत बोरिंग नहीं लगेगा। मतलब आप ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप रूम बंद, रूम में बंद हो गए हैं। लाइक मैं खुद पहले ऐसा एडवाइस देता था बच्चों को, जब मैं सीए फाइनल के लिए पढ़ रहा था तो मैं खुद ऐसा अपने आप को रूम में लॉक कर लो, कुछ मत करो, ऐसा नहीं है। मतलब आपको एक हेल्दी प्रैक्टिस फॉलो करना है आने वाला सिक्सटी डेज के लिए। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि बाहर एकदम मत जाओ, वीक में एक दिन चला गया तो कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा माइंड फ्रेश करने के लिए दो तीन हफ्ता में एक मूवी देख लिया। तो अभी से एग्जाम का ना आपको पूरा प्लानिंग करना पड़ेगा, राइट। आप ऐसा भी आएगा कि कोई दिन आप कुछ नहीं पढ़ोगे, तो basically the first thing is showing up. You should show up every day. बुखार है, आई कैन अंडरस्टैंड, सर्दी खांसी है, वेदर चेंज हो रहा है, I can understand, social pressure है, आई कैन अंडरस्टैंड, फैमिली में प्रॉब्लम चल रहा है, झगड़ा चल रहा है, मेडिकल रीजन चल रहा है, और आपके दिमाग में दस तरीके की चीजें चल रही है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का झगड़ा चल रहा है, समझ रहे हो, फ्रेंड बात नहीं कर रहा है, मतलब आपको लग रहा है कि भाई आपके लाइफ में ही सारा प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है। आप जब दूसरे की लाइफ में देखोगे, आप मेरे लाइफ में देखोगे, आपको लगेगा यार इसके लाइफ में तो बहुत प्रॉब्लम है। मैं किसी और के लाइफ में देखता हूँ, मेरे को ऐसा लगता है कि नहीं यार मेरे लाइफ में बहुत प्रॉब्लम है। तो ऐसा नहीं है, ये एक नॉर्मल PROCESS है जिससे हर एक आदमी को गुजरना पड़ता है, ठीक है ना। और आपके एग्जाम के बीच में देखिए किसी को भी मत आने दीजिए। मैं पर्सनली ये मानता हूँ, पहले मेरे को ऐसा ही लगता था कि यार ये ऐसा हो रहा है, छोड़ना यार हम एग्जाम नहीं देंगे, मेरा माथा खराब हो गया। तो ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ये सब चीजें आपको समझनी पड़ेंगी कि ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। आज से आपके पास में मैं मानता हूँ फिफ्टी डेज का भी अगर टाइम फ्रेम है, आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, जैसे मेरे पास मैसेजेस आना चालू हो गए हैं, I am giving C S two this time, I have done just two chapters, no problem यार, give the shot, give the shot यार, आपको you never know, you never know. मैं हमेशा एक OPTIMISTIC आदमी रहा हूँ लाइफ में, मतलब जब भी मेरे को लाइफ में अपॉर्चुनिटी मिला है ना, मैंने ऐसा नहीं बोला कि यार मतलब यार देखते हैं करूंगा कि नहीं करूंगा, मैंने हमेशा उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया है। लाइफ में एक पेसिमिस्टिक अप्रोच मत रखिए अपने लाइफ में कि यार एकदम सब कुछ अच्छा होगा, एकदम सब कुछ परफेक्ट होगा तो ही मैं आगे बढ़ूंगा। प्रोफेशनल एग्जाम्स में ऐसा नहीं होता है, लोग बहुत पढ़ते फिर भी उनका क्लियर नहीं होता है। आपके पास में एक डिसेंट प्रेप टाइम है। मैंने मेरे को अगर कोई मानेगा ना तो मतलब ऐसा कोई एक्चुअल पेपर नहीं है जिसके लिए दो महीने में पढ़ा नहीं जा सकता है। लिंक्डइन पे बहुत सारे लोग मुझसे डिसएग्री कर सकते हैं, यूट्यूब पे आपके जो सीनियर्स हैं कि यार ये बकवास कर रहा है, बट ऐसा नहीं है। ट्रस्ट मी, कोई भी पेपर हो आप दो महीने में पढ़ाई करके दे सकते हो।
माने मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है कि ActuarialScience में ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसके लिए आप दो महीने अच्छे से पढ़ेंगे तो आप पास नहीं होंगे। ये ये मेरा मानना है, ठीक है ना। तो अब आप कोई भी स्टेज में हो, आप अगर आप दो पेपर दे रहे हो तो डेफिनेटली मैंने ही आपको रिकमेंड किया होगा, या तो आप एक एक्स फेलियर रहे होंगे या फिर आपका एक पेपर अच्छे से हो गया तो आप सेकंड पेपर कर रहे होंगे। सो बेसिकली कोई भी सिचुएशन है ना, अगर आप आज से भी पढ़ना चालू करेंगे तो आप करेंगे। एंड एग्जाम रजिस्टर करने के बाद में भी देखिए थोड़ा सा driving force आता है। Now an important update to the members, आप लोग अभी रजिस्टर कर लीजिए एग्जाम के लिए, क्योंकि देखिए होता क्या है ना, एग्जाम के पहले आपका पीपीडी डेडलाइन वगैरह का कोई इशू हो सकता है, आपका वो फ्रीज हो सकता है, पेमेंट रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। तो देखिए लास्ट मोमेंट में ना हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं। और कोई भी क्वेरी मेरे पास मत डालो कि मेरा यहाँ पर बुक नहीं हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, मेरा नॉन मेंबर, कुछ भी चीज आप इंस्टीट्यूट को मेल करो, इंस्टीट्यूट आपको रिप्लाई करेगा। And it's a time consuming process, हम लोग सबको पता है कि यूके इंस्टीट्यूट दो से तीन दिन टाइम लगाता है, कोई भी टाइप का क्वेरी होता है तो there is a waiting time of two to three days. तो वहां पर क्या आपको एक टाइम फ्रेम रख के चलना पड़ेगा। नॉन मेंबर्स का रजिस्ट्रेशन खुल रहा है, हमने वीडियो बनाया है, यूट्यूब पे है, वो हम लोग बता देंगे, पंद्रह तारीख को खुलेगा तो उस दिन हम लोग आपको क्वेरी रिसॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। बट अपार्ट फ्रॉम that, जैसे मैं देख पा रहा हूँ बहुत लोग यहाँ पर फेल भी हुए हैं, बहुत लोग पास भी हुए हैं। प्लीज एक बात याद रखिएगा, आपको ऐसा लग रहा है कि आप कर रहे हो बट आप कुछ नहीं कर रहे हो। एक चीज अगर कोई मेरा मानेगा ना, फेल होने से कभी लाइफ में डरना मत। मतलब मैंने जो भी कुछ किया है ना, मैं मैं बार बार basically, just give me a second, just give me a second. So basically मैं मैं बहुत बार फेल हुआ हूँ, ठीक है ना। एक बात मैंने लिंक्डइन पोस्ट पे भी डाला था कि मतलब मैं जब स्टार्ट में, मतलब फॉर एग्जांपल मैं पेपर्स फेल हुआ हूँ CB one, I was a CA finalist, मतलब I was very proud of myself. तो वो हुआ क्योंकि I did not study. Again अपने फ्रेंड का कभी भी ना लाइफ में गलत एडवाइस मत सुनिएगा। फ्रेंड्स आपको ऐसा ही बोलेंगे कि यार इस पेपर के लिए तो देखो बिल्कुल नहीं पढ़ना पड़ेगा। I relied on my friends advice for CB two exam which is for CT seven. तो उस समय यही हुआ था कि वो लोग ने मेरे को बोला था कि यार इस पेपर के लिए थोड़ी कोई पढ़ता है, तुमको पढ़ने का थोड़ी दरकार है। तो बेसिकली होता है ना बेमतलब का चढ़ा देना। तो again I I failed, okay ना। तो I have failed these basic exams as well. मेरे संग ऐसा ऐसा चीज हुआ, आप लोग सुनोगे, मैंने हर टाइप की गलती मैंने अपने लाइफ में की है, ठीक है ना। सीपी थ्री का पेपर मेरा गलत अपलोड हो गया था, right. I got a zero, I got a zero, I am being very honest, I got a zero in CP three exam, and वो एग्जाम मेरा ऑनेस्टली बहुत अच्छा गया था, ठीक है ना। उसके बाद मैंने बहुत बेसिक बेसिक एग्जाम्स मैंने दो दो तीन तीन चार चार बार फेल किए अपने लाइफ में। तो वैसा नहीं है, ठीक है ना। दो I I cracked, I was a very academically very good student, ठीक है ना। मैंने जितना भी सारा एग्जाम्स दिया है, जैसे वन, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और एट, ये सब मेरा एक एक बार में हुआ है, ठीक है ना। बट होता है यार लाइफ में वो फेज आता है। मैं फुल टाइम पढ़ा रहा था, I will not blame anything, मेरे को पैसा कमाना था, मेरे को अपना नाम बनाना था, तो वो बेसिकली मैंने वहां पर इनपुट डाला। मेरे को प्रोफेशनली बहुत सक्सेस मिला, बट मेरा जो पर्सनल है, मेरा जो खुद का जो पढ़ाई है, वो एक टाइम पे बहुत सैक्रिफाइस हो गया। तो वो मैं बोलूंगा आप लोग बैलेंस बना के चलिए, ठीक है ना। तो अभी आप लोग बहुत छोटे हैं, मतलब आप लोग को बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं लेना है लाइफ में कि यार ये ही सब कुछ है, ठीक है ना। एंड अगर आप अभी फेल हो गए हैं तो प्लीज ऐसा मत सोचिए कि ये कोर्स आपके लिए बना है कि नहीं बना है। शुरू शुरू में बहुत प्रॉब्लम आता है यार। आज एक बात सोचो, आज मैं ऑनेस्टली बताता हूँ, मेरे पास एडमिशन लेने का टाइम नहीं है। We have a team of fifty plus members, मतलब पांच जन। Hello, did sir just get cut off? No, I am speaking, everyone is here. Tanishka Jain. So basically उस समय it it was basically like कि uh, मतलब आज हमारा फिफ्टी प्लस का टीम है, मतलब पांच जन खाली पूरा दिन एडमिशन लेते हैं। बट स्टार्टिंग में like the first set of five students, मैं मैं I used to travel thirty kilometers, ठीक है ना। I stay in South Kolkata, मैं पूरा एकदम नॉर्थ Kolkata जाता था just to teach a boy, और उसके घर जाता था पढ़ाने, उसके बाद मैं बालीगंज जाता था। सो बेसिकली शुरू में जो रहता है ना, जैसे I am talking about the student those who are here and those who giving the exams of CM1 and CS1 और एसेट, मतलब इन सब एग्जाम्स में तो आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होगा, but once you know the process, आगे के process में आपको उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। We have seen such drastical re engineering in the students, like basically ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स है जिनका बेसिकली uh, पहला दो साल में एक भी पेपर क्लियर नहीं हुआ, आज उनका दो तीन पेपर बचा है। ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स है जो लोग ग्रेजुएशन के बाद चालू किए, आज वो क्वालिफाइड Actuaries हैं। मतलब समझ रहे हो, मतलब वैसा कुछ नहीं है, मतलब it it totally depends time to time आप कितना टाइम कमिटमेंट्स देते हो। एंड बीइंग वेरी सिंपल, आप जिस चीज को जितना टाइम दोगे ना, वो चीज आपको उतना ही रिटर्न देगा। It's as simple as that. मतलब इससे इजी बात मैं बोल नहीं सकता हूँ यार। आज आप अपने बुक्स के संग टाइम स्पेंड कर रहे हो तो डेफिनेटली बुक्स आपको रिटर्न देंगे। ये बना हुआ सब बात है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। हो सकता है आप आज फेल हो जाओ, आप एक टर्म और फेल हो जाओ, बट आप कंसिस्टेंटली फेल नहीं कर सकते हो एग्जाम्स में यार, ठीक है ना। आज कोई बच्चा अगर मेरे को ये बोल रहा है कि sir I have got forty and मतलब मैं सात आठ महीने पढ़ा था, तो फिर that's something different scenario. But आपको ये भी समझना पड़ेगा कि जो भी majority of the students they fail, यहाँ पर इतने सारे स्टूडेंट्स है, मैं देखना चाहता हूं कि ऐसा कौन सा बच्चा है जो पांच नंबर से ज्यादा का मार्जिन से फेल हुआ है। एंड सबने मेरे को एक ही बात बोला है, सर पासिंग इतना था, मेरे को एक नंबर कम आया, मेरे को दो नंबर कम आया, मेरे को तीन नंबर, मेरे को चार नंबर, मेरे को पांच नंबर। कोई मेरे को ये नहीं बोला कि सर मैं छह सात आठ नौ नंबर से फेल हुआ हूं। तो try to understand the importance of each day जो आप लोग मिस करते जा रहे हो। एक भी दिन मिस आउट नहीं करना है, मैं बता रहा हूं ना, you win ninety percent of the battle just by showing up on your bad days.
Trust me. आज सुबह मैं बाहर था, मैं सुबह एक क्लास लेके गया, दोपहर में मैं घूमने गया था। Just now I came back, I will take the session and शाम को मेरा क्लास है। मेरे को बुखार है, सर्दी है, खांसी है, जो रूटीन है फॉलो करना है यार। आपका रूटीन मोनोटोनस होगा, आपका रूटीन बोरिंग होगा। जो आदमी सक्सेस को टच किया उसका लाइफ बोरिंग होता है, मोनोटोनस होता है। मतलब आप एक बात सोचो, लोग बोलते हैं मैं काम में कुछ नया सीख रहा हूँ, मेरे काम में क्या नया है यार? It's been 11 years I've been teaching the same thing with that patience, with, with that ठहराव के साथ पढ़ाना, तभी मेरा इतना नाम है। मैं 11 साल से वही काम कर रहा हूँ, मतलब मेरे को खाली पढ़ाना ही आता है लाइफ में, मैं कभी काम नहीं किया अपने लाइफ में। I tried multiple times but I failed, ठीक है ना। तो बहुत अच्छा चीज है कि आप लोग सही टाइम पे सही कोर्स को पिकअप किए हो एंड ट्रस्ट मी, आप इस कोर्स को अगर अच्छे से करते हो तो there is no looking back, आपको और कुछ भी नहीं चाहिए लाइफ में। This course has got all the things that you all need, okay. So मैं यही रेकमेंड करूंगा कि एकदम अच्छे से एग्जाम दीजिए एंड कभी भी एग्जाम ऐसा मत कहिएगा कि एग्जाम रजिस्टर नहीं किए। ये मैंने गलतियां की हैं, so definitely I made it a point कि अब मैं लाइफ में कभी भी ऐसा नहीं करूंगा, ठीक है ना। सो कभी भी एग्जाम मिस मत करना अपना, ठीक है ना। फ्लो को ब्रेक मत करना, कोई दिन नहीं मन करे आधा घंटा पढ़ लो, किताब बंद कर दो, बट एक बेसिक 30 मिनट्स वो फ्लो ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। Always remember the larger goal in life कि अपने सबको यहाँ पर क्वालिफाइड Actuary बनना है। मैं आपको एक Perseverance का एक स्टोरी बताता हूँ, मेरा पर्सनल है, ठीक है ना। I started Actuaries teaching in 2015, ठीक है। We got our first Actuary maybe in, uh, I guess, uh, 2021, if I'm not wrong, ठीक है ना। 2021 में मे बी मिला होगा। मेघना was the first qualified actuary 2020 और 2021. And now this term we got 5 fellow actuaries and 13 associate actuaries. At that gives a total of 40 plus fellows oblique associates in total. So आपको वो पेशेंस दिखाना पड़ेगा। लाइफ में ग्रोथ ऐसा नहीं होता है, लाइफ में ग्रोथ हमेशा ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। तो कोई टर्म में कम नंबर आएगा, कोई टर्म में ज्यादा नंबर आएगा, कोई दिन आप कम पढ़ोगे ज्यादा पढ़ोगे, कोई दिन आपका मूड बहुत अच्छा होगा, कोई दिन आपका मूड नहीं अच्छा होगा। जैसे खाना खाते हैं, जैसे सोते हैं, अपना स्लीप साइकिल मत खराब करो पीयर प्रेशर में। जैसे आप देखते होंगे कूल स्नैप्स आते होंगे आपको 2 बजे, आई एम स्टडिंग। कोई भी शो ऑफ करने की दरकार किसी को भी नहीं है। लिव हम्बली एंड यस, आपको थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी दिखाना पड़ेगा। दिन में 2 मिनट 3 मिनट जो भी आपको पूजा का थोड़ा प्रैक्टिस करना है, तो उससे क्या है ना, आपको थोड़ा बेटर फील होगा, ठीक है ना। At this level I, I think that it is required, ठीक है ना। Something which I personally feel is missing currently in my life is that spiritual touch. So definitely I am also going to again, uh, restart all those things. So definitely I'll recommend all of you. During my CA finals, there was a 15 minute, uh, basically gap that I used to take every day in the evening, ranging from 6 p.m. uh, से 8 बजे के बीच में I used to take a 15 minute break and I used to just do a brisk walk.
ठीक है ना? So that that helped me a lot in cleaning my mind. I used to speak in the in the open uh, basically ground. I used to go and I just a brisk walk, maybe in 15 minutes I used to walk maybe maximum 1 kilometers, but I used to just speak out whatever is there in my head. So that helped me a lot in cleaning my mind. Okay, so just go with the flow and just keep attending the classes. Okay, so that's that's I feel is very, very, very important. Okay, so this was a small piece of advice, and now yes, I'll open the house for questions. You all can just uh,